हेलो वैस्ट सो वेलकम बैक टो यूटीब चैनल आफ टीम्स फर विन सो आयोप अपसे काफे अच्छे हो यह काफे अच्छा विन भी कर रहे होंगे इस पर्टिकल वीडियों बात करने वाले इंग्लेंड वैसे श्रिलंका के जो आज का ODI होने वाला है सो सेकिंड ओडिय जो खेले जाएगा फर्स्ट में इंग्लेंड ने लाई काफे अच्छे तरीके से विन क्या सो अभी सेकंड की बारी सो देखते हैं कैसा कुछ यह मैच जाता है बाकि फिछले मैच से क्या कुछ अब्जर्वेशन निकलिए सो वह सब डिसक्स करेंगे और क्या कुछ आज की प्ल प्रेस कर लेना ताकि आप जो कोई मैच की वीडियो मिस ना करो बाकि अभी चलते एक बर फटावर्ट से अपने प्रिवे के उपर बट उससे पहले एक और चीज़ में आपको बता दू कि इस मैच से रिलेटेड जो भी अपडेट वगर आएगी या में भी वीडियो के बा जाएगा कैनिंग्टन ओवल लेंडन में खेले जाने वाले और डे टैम के में बात करो तो फाइफ थर्टी जो रहेगी इस मैच की डेडलाइन लाइव स्ट्रीमिंग अगर आप मैचेस देखते हो तो सोनी स्पोर्ट नेटवर्क पर देखने को मैं लागा पिच की बम बात सो उनको अगर बोलिंग फेस्ट वापस से करने पड़े तो उनको जाएगा दिक्कते होंगी निए इंटर्मिटेंट क्लाउड्स बड़ चांसे ऑफ रेइन की थोड़े पो चांसे बट काफी कम है वो भी जाद आपको दिक्कते देखने को नहीं मिलेगी तो बागे टेंप बैटिंग सेकेंड ने जो मैसे जीते हैं वो है 43 अंड बैटिंग फर्ष्ट ने जीता है 33 सो यह रहा है अभी तक का सो बैटिंग सेकेंड आगर आती किसे भी टीम की तरमिन को जाद दिक्कते होंगी निए बैचे जिरो टाइब अगर यहां पर कोई भी रहा निया है एवर पर चाहिए 271 अच्छा स्कोर यहां पर हो सकता है उससे भी उपर बन सकता है बाग्या स्कोरिंग पैटरन के अगर हम बात करते हैं तो बिलो स्कोर टू हंड़र्ड जो रहा है वो 14 200 से 249 के बीच में जो रहा है वो 25 200 से उपर जब भी स्कोर बनाए वो 13 एंड 300 से उपर भी 17 बहुत बार जो रहे सकर देखने को मिला है 17 अगर इंग्लेंड ऐटिंग फस्ट जो करती है नं 300 से उपर मैट भी स्कोर आपको देखने को मिल जाए है अदरवाइस 200 249 तो रहे सकता है अगर फ्रिंग करती है तो यह 2200 से नीचे काफी कम चांसे है बाग ची 240 250 पर तीन से तो पर देखने को मिल सकता है कंडिशन आपको बताए गिए श्रिलंका इंग्लेंड का जो वन डर इंट्रेंशल है टो रिकोर्ड है उसमें टोटल 76 मैच इसमें श्रिलंका ने जीता है इंग्लेंड जीते हैं 37 तो थोड़ा सा एक्वल एक्वल रहा है बट अभी के लिए तो लाइक इंग्लेंड एक थोड़ा सा अपर एंड है उनका श्रिलंका के उपर अब तक दो मैचस के रिजल्ट एकने को ने मिला एक बार हुआ है टाई लास्ट गेम के अगर हम बात करें चेस्टरली स्ट्रीट में मैच वा था जिसमें इंग्लेंड ने पांच विकेट से काफी अच्छे तरीके से मैच को विन किया अविलिबिलिटी न्यूज एंड सम फैक्ट्स के अगर हम बात करें जैसन रोज यह वो फिट है एंडर प्लेंग 11 में सीधे आ सकते हैं सेम बिल सोर सो धरेंजेट सिल्वा वापस एक काम आने वाला चलिए प्रोल प्लेंग 11 के बात करें इंग्लेंड उसी श्रलंका इंग्लेंड के तरफ से जैसन रोए रह सकते हैं जो रूट लिविंग स्टैन और मोर्गन मोहिन अली सैम करें डैविड विली क्रिस वोक्स आदिल प्रोइड करते हैं और बोलिंग उप्शन भी जो एक प्रोइड करते हैं इस वाई से आई थिंग कि सैम बिलिंग्स की जगह इखाली हो सकते हैं आज के लिए श्रलंका की तरफ से प्लेंग 11 जो रह सकते हैं उसमें कुशल परेरा है उशादा फर्णा पाथम निशान का धन प्रोइड करते हैं इंग्लेंड के तरफ से जैसन रोई 96 मैचेस है चालिस के करीब इनका एवरेज नो सेंचुरीज उनिस हाफ सेंचुरीज मार चुके हैं श्रलंका के गेंश में जो एवरेज वो चला जाता है इनका चालिस से फिफ्टी फॉर की तरफ सो डेफिनिटली श्रलंका इनको काफी रास आती है तो अच्छे पिक आपके आज के लिए हो सकते हैं फर्स्ट पैटिंग करें चाहें सेंड आइटिंग के दोनों ही में अच् 152 इनके रन से बात करते हैं जो रूट की तो इनका तो लाइक वेन्यू पर भी इतना अच्छा खासा रिकोर्ड है ओवरोल 52 का है अगेंश श्रलंका 58 पहुच जाता है और वेन्यू पर उनका रिकोर्ड है 60 सो सब कुछ आज जो रूट के फिवर में जा रहा है तो एक अच अगर लाइक यहां से कोलेप्स होता है बैटिंग ओडर जैसन रोट या मलान में से तन ओइन मोर्गन एक डफिनिटल अच्छे पिक हो सकते है अगर बैटिंग फिस्ट आती है और सेगंड बैटिंग आती है तो चांसे है कि श्रलंका थोड़ा कम स्कोर बनाए और जो टोप किया है जना आते डोसन के ओपर तीन मेंस तीन विकेट कर चुक है इस श्रलंका है दो मैचेस में सिर्फ एक विकेट बड़ चार का इकनोमी रेट है राइट आम उप स्विनिक करने वाले है तो यह रहेगा थोड़ा बहुत बागी मोहिन अली के तरफ जाते तो यह एक अच श्रलंका 18 मैचेस में 12 विकेट से इनके नाम एंट 341 जो है रंस भी आते एक संचुरी इनके नाम आते है बागी धनिंज देसलवा ने इनको एक एक बार हैट प्रड़ मैचेस माउट किया साथ विकेट सब तक पिक कर चुके हैं बागी अगें श्रलंका एक भी विकेट इन क्रिस वोक्स रहे थे पिछले मैच में इस मैच के भी लाइक ट्राइ कर सकते हो मश्पिक आपके लिए हो निचे बागी अगें श्रलंका जिसा मैंने बोला था 11 मैचेस में 28 इनका जो रहा है एवरेज एंड 28 इनके विकेट से डेमिनेट लिए अगें श्रलंका और भी काफ ने विश्का फर्नांडो को एक बर के हैं मार्क वुड ने 56 मैचे 66 69 विकेट से श्रलंका के इस में तीन मैच और तीन विकेट जिसमें एक ही मैच में लाइकन की तीन आये थी बागी दो मैचों विकेट लेस गए थे तो इधर से आप बोलिंग उप्शेंस में क्रिस वोक्स और 34 का इनका ओरो लेवरेज है बागी काफी ज्यादा रेस्पोंसिब्लिटी है श्रलंका के इनके उपर सो डेफिनेटल एक अच्छे पिक रहेंगे लास्ट मैच में भी ऐइधिंग 70 के उपर इनके तरफ से जो रंस देखने को मिले थे बागी वोक्स ने डोसन ने अली न लास्ट मैच मैं थे पाथूम निशान का ने जो ओपनिंग की थी सो वह शादा आयते वन डाउन या ऐसा कुछ था तो वह थोड़ा सा मैंड से स्लिपाव को दिक्कत नहीं है बट पाथूम निशान का ओपनिंग आयते यह मेरे को ध्यान है ज्यादा कुछ इनके तरफ से द समाले बट ओपनिंग में मेरे को बिल्कूल भरोसा इंको पर है नहीं दरेंजर लक्षन की तरफ जाते हैं 16 मैचेस 455 इन्होंने रन स्कूर के 12 विकेट्स भी है बट यह है फर्स्ट क्लास का इनका कैरियर जिसमें 29 मैचेस एंड 18 विकेट्स भी इनके नाम है टी 20 में दरें समाल सकते हैं बोलिंग में बैटिंग में बाकि मोहिन अली सेम करें वोक्स रासीद को इन्होंने एक एक बार हैट्वेड में आउट किया है बाकि दशिन शनागा की तरफ आते हैं तो इनका भी जो रोल है वो कुछ धरेंजर देखने को मिल सकता है जैसा टी 20 में के तरफ से देखने को मिलाता वैसे कुछ ओडियाई में भी देखने को मिल सकता है बैटिंग बॉलिंग दोने साब को पॉइंट यह दे सकते हैं सो डेसल वाया दशिन चना का एक के तरफ जा सकते हो बागि टेक्निकल स्ट्रोंग अगर में बोलू बैटिंग में तो धनेंजर डेसल व विकेट्स ओर्रोल है इसी उरुड़ान के मेन बोलड हो सकते हैं इसमें इन्के मैसमें तरफ इंक मैच में न काते हैं मोर्स सब्सक्राइब में बारी prol wraps जिए इनкे आम ऑा कि चुके दुछमिंता चैमै धनिया विकेट्स बथ ऊसरई और इत्व मैच शुली ऐदा में कर तेनाते बिनूरा फर्नेंडो दो मैच दो विकेट कर चुके हैं और उसके बाद में बात करूं इंग्लेंड के अगिश में तो एक मैच में एक विकेट है तो इधर से अगर मैं शिर्दंगा की तरफ से थोड़े शोट लिश्ट प्लेयर करूं दन कुशल परेरा बनते हैं एक लाश्ट मैच थोड़े ऊपर आयते हैं उसके बाद में इसूरु उडाना एंड दुश्मंता चमीरा बिनूरा फर्नेंडो तो इसूरु उडाना को हम बोलता हूं मश्ट बनने चाहिए चमीरा बिनूरा मैं से रिस्क लेना चाहो तो बिनूरा के साथ में अगर सेफ जाना सबस्ती चाहो तो चमीरा के साथ में जा सकते होगए कटन वाइस का ठेशिकर आपॉटल प्शूर्न हो सकते हैं जिसका लिंक में निदिख्रिप्शन में था 보직 बिन करा ना ना बाद के लिए एक बार combination जो मैंने जो बनाए हुआ है वो भी आपको मैं शो कर देता हूँ एक बार तो अभी के लिए रही कि टीम कुशल परेरा पिक किया हुए उसके बाद है बैश्टो रूट रोई एंड मलान है मेरे पास चारो टो पर्टर बैट्समन को पिक किया हुआ है उसके बाद मैं क्रिस वोक्स जिनों लाश्ट मैच का फेचा पर्फॉर्म किया था देन है डैविड विली एंड मार्क वुड मेरे पास चाहो तो वुड की जगह पर सेफ जाने के लिए आप मोहिन अली के साथ में जा सकते हो बाद मैं उल्रेडी लाइक बैट्समन प्रैफर कर चुका हूँ तो इसी वाज़े से मैंने मोहिन अली को थोड़ा सा रिस्क लिया है तो इन दोनों में कोई भी एका वाइस कप्रेंट ट्राइ कर सकते हो रोई का जो रिकोर्ड है वो अगेंस श्रलंका काफी अच्छा है बट बट अगर हम बैश्टों का देखे तो उनका ठीक था गया रिकोर्ड बट श्रलंका की तरफ में कुछ खास नहीं तो एक रोई ज् इसली जो है दे जाएंगे क्रिस वोक्स सो कैप्टन रूट एंड वाइस कैप्टन के लिए आप वोक्स या रोई के साथ में जा सकते हो बैस्टों एक अनाधर चोईस बंत है अगर आपको वीडियो प्रेस कर लेना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियो वीडियो वो मिस